हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, pregnancy का पता डेट मिस होने से पहले लगाने के लिए काफ़ी ज़्यादा महिलाएं इच्छुक रहती हैं, जिन्हें प्रेग्नेंट होने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती है। अगर आपने ओवुलेशन के दौरान संबंध बनाया है तो ओवुलेशन के तुरंत बाद का जो सप्ताह भर का टाइम होता है वो आपके गर्भ आरोपण का होता है। इस समय ही आपके गर्भ में बच्चा रुकता है और एक साइंटिफिक मेथड है जिसके बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी, जिसको अप्लाई करके जिससे आप घर बैठे ही जान जाएंगे कि आप प्रेग्नेंट हुई हैं या नहीं, वो भी डेट से पहले। यूं तो दोस्तों शारीरिक रूप से कई सारे परिवर्तन प्रेग्नेंट होने की निशानी होती है और पीरियड्स मिस होने से पहले ये संकेत आपके शरीर में दिखाई भी देने लगती हैं। लेकिन आज का जो ये तरीका है वो साइंटिफिक बेस है और इससे आपको घर बैठे बिना किसी लक्षण के ही पता लग जाएगा कि गर्भ का आरोपण हुआ है या फिर नहीं हुआ है। आपको करना क्या है तो छोटा सा एक काम करना है और डेली ये काम करना है। एक थर्मामीटर लेना है, नॉर्मल सिंपल सा जो थर्मामीटर आता है वो ले लीजिए। मार्केट में जो पारा वाला होता है थर्मामीटर जो आराम से मिल जाता है, एक डिजिटल थर्मामीटर होता है उसकी आवश्यकता नहीं है। नॉर्मल थर्मामीटर को आप परचेस कर लीजिए। इसे आपको डेली अपने तकिए के पास रखना है। आपको सोने के बाद, सुबह उठने के बाद जैसे ही आप उठकर बिस्तर पे बैठती हैं वैसे ही अपने बॉडी का टेम्परेचर नोट करना है। अब मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, देखिए साइंटिफिक प्रूवन हो चुकी है ये सारी रिसर्च बेस्ड बातें मैं आपको बता रही हूँ कि जब गर्भ का आरोपण होता है उस समय नॉर्मल जो बॉडी की टेम्परेचर महिलाओं की होती है उससे आपकी बॉडी की टेम्परेचर बढ़ जाती है। आपको डेली मैं इसलिए कह रही हूँ आपके बॉडी का टेम्परेचर नोट करने के लिए, क्योंकि फ्रेंड्स इसका जो कारण है वो ये है कि जब महिला का ओव्यूलेशन होता है पीरियड्स के बाद लगभग बारहवें दिन से बीसवें दिन के अंदर कभी भी हो सकता है, तो उस समय भी जब महिला का ओव्यूलेशन होता है तो सामान्य आपकी जो पीरियड के बाद आप नोट डाउन करती जा रही हैं अपनी बॉडी की टेम्परेचर, उसमें हाफ डिग्री फ़ारेनहाइट या वन डिग्री फ़ारेनहाइट का इजाफा होता है। वैसे ही ओव्यूलेशन जब ख़त्म होता है और आपका एक मान लीजिए कि फर्टिलाइज्ड हो गया है कंसेप्शन के लिए, तो एक डीप आती है उसमें, यानी गिरावट आती है, नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर हो जाता है बारह या चौबीस घंटों के लिए, फिर वो अप हो जाता है अगर Implantation बॉडी में होना शुरू हो जाता है। और वो जैसे ओव्यूलेशन में आपका बॉडी टेम्परेचर हाफ डिग्री या वन डिग्री फ़ारेनहाइट बढ़ा था वैसे ही अब कंटिन्यूअसली दिखाई देने लगेगा। इसका साइंटिफिक रीज़न ये होता है कि प्रेग्नेंट महिला के बॉडी के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन बहुत तेज़ी से होता है और उसका इफेक्ट जो होता है आपके बॉडी के टेम्परेचर पे भी पड़ता है। तो आपको सिंपल सा एक काम करना है कि पीरियड्स वाले डे से ही आप चाहो तो कर सकते हो, अपने बॉडी का टेम्परेचर सुबह उठ करके लेना है और एक किसी भी डायरी में नोट करते जाना है, डेट वाइज आपको नोट करना है, ताकि इससे दो फायदे होंगे, ओव्यूलेशन का भी पता लग जाएगा और इम्प्लांट अगर हुआ है ओव्यूलेशन डेज में आपने संबंध बनाया है तो Implantation यानी गर्भ के आरोपण की भी संभावना आपकी है या नहीं वो भी आपकी बॉडी के टेम्परेचर से आपको पता लग जाएगा। और ये मेथड जो है आपको पूरे मंथ अप्लाई करना है, यानी तीसों दिन आपको नोट डाउन करना है। आप काफ़ी आसानी से घर बैठे बिना किसी टेस्ट के समझ जाएंगे कि आपके ओवुलेशन या फिर आपकी जो Implantation है वो सक्सेस हुई है या नहीं। गर्भ आरोपण का ये साइंटिफिक तरीका बहुत हेल्प करेगा आपको pregnancy प्रिडिक्ट करने में, वो भी डेट मिस होने से पहले। इसके साथ ही फ्रेंड्स और भी तमाम लक्षण होते हैं जो pregnancy से जुड़े हुए होते हैं। अगर बॉडी टेम्परेचर बढ़ी हुई है तो इस दौरान आपको यूरिन के सेंसेशन ज़्यादा बढ़ सकते हैं। आपको हो सकता है कि लोअर एब्डोमिनल में पेन सा दिखाई दे, Implantation ब्लीडिंग होना या Implantation के क्रैम्प्स होना काफ़ी कॉमन होते हैं अर्लियर स्टेज ऑफ pregnancy में। बाकी अदर और भी कई सारे सिम्टम्स होते हैं जिसके बारे में डिस्कस ऑलरेडी मैं प्रीवियसली कुछ वीडियोस में कर चुकी हूँ, तो उन वीडियोस को भी चैनल पे जाकर के आप देख सकती हैं। और अगर इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती है, अगर ये मेथड आप काफ़ी आसानी से यूज़ कर पाती हैं और अपनी pregnancy का बिना किसी टेस्ट के पता कर पाती हैं, तो कमेंट सेक्शन में भी मुझे अपने एक्सपीरियंस को शेयर करें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.